सीतापुर नाम के गांव में सब लोग मिलजुल कर और हंसी खुशी रह रहे थे, पर एक चुड़ैल के आतंक ने वहां सब कुछ बदल कर रख दिया। एक रात जब उस गांव में सब लोग चैन की नींद सो रहे होते हैं तो अचानक कालू राम के दरवाजे पर किसी के खटखटाने की आवाज आती है।
अरे भैया, इस वक्त कौन आ गया दुखी करने? कमला, अरे यो कमला, अरे जरा दरवाजे पर जाकर तो देख कि कौन खटखटा रहा है।
अरे वो गली का कुत्ता होगा, तुम सो जाओ चुपचाप। तभी दोबारा दरवाजा खटखटाने की आवाज आती है।
ओहो, दरवाजे पर जरूर कोई है, मैं खुद ही जाकर देखता हूँ।
कालू राम जाकर दरवाजा खोलता है। सामने एक बहुत ही सुंदर औरत को देखकर उसे देखता ही रह जाता है।
कि, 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 कौन हो तुम और यहाँ कैसे?
मेरा नाम चांदनी है, मुझे बहुत ही भूख लग रही है, तो मुझे कुछ खाने को मिल सकता है क्या?
खाने को? हाँ, खाने को तो घर में कुछ ना कुछ जरूर होगा, मैं अभी लेकर आता हूँ।
मुझे कुछ नहीं, बस प्याज लेकर दे दो, मैं वही खा लूंगी।
प्याज? बस प्याज? पर प्याज कौन खाता है? मैं तुम्हारे लिए कुछ अच्छा सा खाने के लिए लाता हूँ।
नहीं, मुझे बस प्याज ही चाहिए।
अच्छा अच्छा, तुम गुस्सा मत करो, मैं प्याज लेकर ही आता हूँ। हम्म।
कालू राम अंदर प्याज लेने जाता है।
कैसी अजीब औरत है जो रात में प्याज खाने को मांग रही है। खैर मुझे क्या, थोड़ा सा प्याज देकर मेरा क्या जाएगा।
कालू राम एक प्लेट में कुछ प्याज रख लेता है और बाहर आकर चांदनी को दे देता है। प्याज, प्याज, इतनी सारी प्याज।
प्याज ही तो है, इसमें इतना खुश होने वाली क्या बात है। वैसे तुमने बताया नहीं कि तुम आई कहाँ से हो।
पहले मेरे लिए एक गिलास पानी लेकर आओ, फिर मैं बताऊंगी। कालू राम अंदर पानी लेने जाता है, पर जब वो पानी लेकर बाहर आता है तो चांदनी वहां से गायब हो चुकी होती है।
अरे वो औरत कहाँ चली गई? आखिर वो औरत थी कौन?
कालू राम अंदर जाकर सो जाता है और चांदनी प्याज लेकर दूर एक खंडहर के अंदर चली जाती है। वो खंडहर गांव के एक कोने में होता है जहां कभी कोई नहीं जाता। चांदनी एक खूबसूरत औरत से बदलकर एक भयंकर चुड़ैल बन जाती है। <laughs> ये लो मालिक, मैं आपके लिए प्याज ले आई हूँ। आप इसे जल्दी से खाओ और उसके बदले मुझे शक्ति दो।
लाओ, जल्दी आओ।
चुड़ैल उस राक्षस के बड़े बड़े नाखून वाले हाथों में प्याज रख देती है।
बहुत ही स्वाद। तुम मुझे ऐसे ही रोज रात को प्याज ला कर दो,
और इसके बदले मैं तुम्हें वो शक्तियाँ दूँगा जो किसी के पास नहीं होंगी।
राक्षस प्याज खाने के बाद उस चुड़ैल के हाथ में अपना हाथ रखता है, जिससे एक तेज रोशनी निकलती है और उस चुड़ैल की शक्तियाँ बढ़ जाती हैं। शुक्रिया मालिक, शुक्रिया। सुबह हो जाती है। कालू राम अपनी पत्नी कमला को रात का किस्सा बताता है। हम्म, तुम्हें तो मौका चाहिए दूसरी औरत से बात करने का, सुधर जाओ तुम, समझे?
अरे भाग्यवान, तू भी ना बस।
क्या बस, अगर दोबारा तुमने किसी औरत को प्याज टमाटर दी तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
अच्छा अच्छा ठीक है ना, अब मैं दरवाज़ा ही नहीं खोलूँगा, हैं।
पूरा दिन ऐसे ही निकल जाता है और फिर रात होती है। चुड़ैल अपने खंडहर से बाहर निकलती है और अब उसे किसी दूसरे घर की तलाश होती है। आज किसके घर जाऊं? कौन देगा मुझे प्याज? चुड़ैल अपना रूप बदलकर फिर से एक खूबसूरत औरत में बदल जाती है। उसके बाद वो हरिया और कमला का दरवाजा खटखटाती है। कौन है? जब बाहर से कोई आवाज नहीं आती तो कमला जाकर दरवाजा खोलती है। कौन हो तुम और इस वक्त यहाँ क्या कर रही हो? मेरा नाम चांदनी है और मुझे बहुत भूख लगी है, मुझे कुछ प्याज लाकर दे दो। प्याज? पागल वागल हो क्या? यहाँ कोई प्याज व्याज नहीं है, चलो जाओ यहाँ से। मैंने बोला ना मुझे भूख लग रही है, मुझे प्याज लाकर दो। अरे वाह, जरा अकड़ तो देखो इस औरत की, तेरे जैसी चोर औरतों को मैं अच्छे से जानती हूँ, समझी? अभी जा और प्याज लेकर आ। अरे भाई, तू तो बड़ी ही बेशरम है, इतना सुनने के बाद भी ढीठ की तरह खड़ी हुई है। कमला अपनी बात पर अड़ी रहती है और चांदनी को गुस्सा आ जाता है। वो उसके सामने जोर से चिल्लाती है और एक चुड़ैल में बदल जाती है। चुड़ैल, चुड़ैल, अरे बाप रे, ये तो चुड़ैल है। अब जा और मेरे लिए प्याज लेकर आ, वरना मैं तुझे मार डालूंगी। मुझे मत मारो, मैं मैं अभी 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 तुम्हारे लिए प्याज लेकर आती हूँ। कमला जल्दी से प्याज लेकर आती है। चुड़ैल प्याज लेकर वहां से नाचती कूदती चली जाती है। अगले दिन पूरे गांव में वो ये बात फैला देती है कि रात को एक चुड़ैल उसके पास प्याज मांगने आई थी।
अरे बहन, ये तुम क्या कह रही हो?
अरे मैं सच बोल रही हूँ भाई साहब, पर आप इतना परेशान क्यों दिख रहे हैं?
क्योंकि कल एक औरत मेरे घर भी आई थी, उसने मुझे अपना नाम चांदनी बताया था।
अरे भाई साहब, वो चुड़ैल ही थी, क्योंकि उस चुड़ैल ने मुझे भी अपना नाम चांदनी ही बताया था। गांव के लोग उस चुड़ैल के बारे में जानकर बहुत ही डर जाते हैं। रात होते ही सब लोगों को ये डर होता है कि कहीं आज उनके घर का नंबर तो नहीं है, और बस इसी डर से सब अपने घर की खिड़की दरवाजे अच्छे से बंद कर देते हैं, पर किसी को नींद नहीं आ रही होती। रात होती है और वो चुड़ैल अपने खंडहर से बाहर आ जाती है। उसके बाद वो गांव जाकर अपना रूप बदल लेती है और लक्ष्मी के घर का दरवाजा खटखटाने लगती है। आ गई वो चुड़ैल, अजी कुछ करो, वो चुड़ैल हमें मार डालेगी।
अरे लक्ष्मी, शांत रहो और डरो मत। देखो, उस चुड़ैल को नहीं पता कि हमें उसके बारे में पता चल चुका है, इसलिए हमें बिल्कुल शांत रहना चाहिए। हम्म?
अच्छी घर के बाहर चुड़ैल खड़ी है और आप शांत रहने की बातें कर रहे हो।
एक काम करो, तुम चुपचाप यहाँ बैठो और मैं दरवाज़ा खोलता हूँ, क्योंकि अगर दरवाज़ा नहीं खोला तो कहीं उसे गुस्सा ना आ जाए। हम्म?
रामू भी अंदर से डरा हुआ होता है, पर वो फिर भी हिम्मत करके दरवाज़ा खोलता है। सामने एक सुंदर औरत खड़ी होती है।
जी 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 अ, अ, आप कौन?
<laughs> मेरा नाम चांदनी है, मैं बहुत भूखी हूँ। क्या मुझे खाने के लिए प्याज मिल सकती है? रामू चांदनी नाम सुनकर ही कांपने लगता है।
च, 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 चांदनी? हाँ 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 प्याज मिलेगी ना, तुम जितना चाहो उतना प्याज मिलेगा। है, मैं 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 अभी लेकर आता हूँ।
रामू जल्दी से अंदर जाता है और घर के सारे प्याज लाकर उस चुड़ैल को दे देता है। इतने सारे प्याज? <laughs> आज तो मज़ा ही आ गया। इतने सारे प्याज मिल गए मुझे। चुड़ैल उन सारे प्याज को लेकर वहाँ से बड़ी खुश होकर चली जाती है और रामू जल्दी से अपने घर का दरवाज़ा बंद कर देता है।
गई वो चुड़ैल, अब तुम्हें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है लक्ष्मी।
आज तो वो चली गई, पर अगर वो कल फिर से आ गई तो हम ऐसे डर डर कर कब तक जिएँगे?
ये बात तो सच कही तुमने लक्ष्मी, पर हम कर भी तो क्या सकते हैं।
उस रात तो चुड़ैल वहाँ से चली जाती है, पर फिर हर रात वो भेस बदलकर किसी न किसी के घर प्याज मांगने आती थी। प्याज मांगने वाली चुड़ैल ने पूरे गाँव में अपना आतंक मचा रखा था, जिससे लोग बहुत ही दुखी हो गए थे। उसने गाँव वालों की रातों की नींद उड़ा दी थी। वो हर पल डर डर कर जीने लगे थे। एक दिन कुछ गाँव वाले इकट्ठे होते हैं।
ऐसे हम डर डर कर नहीं जी सकते। हमें उस चुड़ैल का कुछ ना कुछ करना ही होगा।
हाँ, बिल्कुल सही बोल रहे हो।
अजी, मैंने सुना है कि पास के गाँव में कोई बहुत ही बड़े पंडित जी कुछ दिनों के लिए रहने आए हैं। आप सब उनके पास जाओ, वो ज़रूर उस चुड़ैल का कुछ ना कुछ कर सकते हैं। सब लोग मिलकर उन पंडित जी के पास जाते हैं और उनको सारी बात बताते हैं। पंडित जी उन लोगों के साथ उनके गाँव आ जाते हैं।
आज हमें उस चुड़ैल का पीछा करना होगा, क्योंकि वो चुड़ैल कभी प्याज खाती नहीं है, बस उसे लेकर कहीं गायब हो जाती है।
रात होती है और वो चुड़ैल फिर से किसी के घर जाकर प्याज मांगती है। इस बार गाँव के कुछ लोग मिलकर उसका पीछा करते हैं। वो पीछा करते करते उस खंडहर में पहुँच जाते हैं। वो देखकर बड़े हैरान हो जाते हैं कि चुड़ैल सारी प्याज एक राक्षस को दे रही है और वो राक्षस उसके बदले उस चुड़ैल को शक्ति देता है। गाँव वाले वापस आकर पंडित जी को सारी बात बताते हैं।
अब से तुम लोग उस चुड़ैल को एक भी प्याज मत देना, वो तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, क्योंकि अभी उसमें वो शक्ति ही नहीं है, वो बस तुम सबको ऐसे ही डराती है।
बस फिर लोग उसको प्याज देना बंद कर देते हैं। वो चुड़ैल बनकर सबको खूब डराती है, पर फिर भी कोई उसे प्याज नहीं देता। वो चुड़ैल किसी का कुछ नहीं बिगाड़ पाती, क्योंकि उसमें किसी को मारने की शक्ति ही नहीं होती।
लोग उससे डरना बंद कर देते हैं और वो चुड़ैल उस राक्षस को कहीं से प्याज लाकर नहीं दे पाती।
कहाँ है प्याज? इतने दिन हो गए मुझे कहीं से भी प्याज ला कर दो।
मुझे माफ़ कर दो मालिक, पर अब गाँव वाले मुझसे डरते ही नहीं है और मुझे कोई भी प्याज नहीं देता।
अगर तुम मेरे लिए प्याज लाकर नहीं दे सकती तो तुम मेरे किसी काम की नहीं हो।
राक्षस उस चुड़ैल को खुद खत्म कर देता है और प्याज न मिलने से वो भी दिन पर दिन कमज़ोर होता चला जाता है और एक दिन खुद भी मर जाता है। गाँव के लोगों को उस चुड़ैल से छुटकारा मिल जाता है।